हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है sikkusports में। तो आज हम देखने वाले हैं Gujarat Postal Circle का online form हमें कैसे फिल करना है। तो काफ़ी रिक्वेस्ट थी इस वीडियो के लिए और मैं काफ़ी लेट भी हो चुका हूँ, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। तो आज हम पूरा इस डिटेल में बात करेंगे इस वीडियो में, तो आप बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है ताकि आपका फॉर्म रिजेक्ट ना हो और आपके सारे डाउट जो है क्लियर हो जाए। और एक आपको ये अच्छा मौका मिला है, जिन लोगों ने पिछली बार जो है फॉर्म, form नंबर वन नहीं लगाया था, ऑफलाइन फॉर्म जब था Gujarat Postal Circle में, तो अभी आपको जो है एक अच्छा गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिली है कि आप जो है आपका फॉर्म अच्छे से फिल करके इसमें सिलेक्शन हो सकता है आपका। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए आपको पहले तो गूगल में आना है, गूगल क्रोम या जो भी आप यूज़ करते हो उसमें आइएगा। वहाँ पर मैं सर्च करिए आप D O P sports recruitment dot in. ठीक है, ये ऑफिशियल वेबसाइट है Gujarat Postal Circle के लिए, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और आसाम और गुजरात, इनका फॉर्म यहीं से फिल हुआ है इसी पोर्टल से। और यहाँ पर ही जो है आपका रिज़ल्ट लगने वाला है। रिज़ल्ट जो है आपका दिसंबर के मंथ में लगने वाला है इस Gujarat Postal Circle का। और बाकी देखिए यहाँ पर मैं, अगर आपने ऑलरेडी महाराष्ट्र सर्कल या तेलंगाना या महाराष्ट्र तेलंग सॉरी महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और आसाम, इन तीनों में फिल कर रखा है तो वो रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे काम नहीं करने वाला है। मैंने ये पहले ही चेक किया, मतलब काफ़ी डाउट्स थे, मतलब दो तीन दिन इसी लग, लग गए कि सारे कुछ चेक किया मैंने कि पहले उस नंबर से चेक किया, फिर मैंने आसाम वाले नंबर से चेक किया, फिर महाराष्ट्र वाले, फिर आंध्रा वाले से। तो मतलब कि पुराना वाला रजिस्ट्रेशन नंबर से ही फॉर्म फिल होगा क्या? तो नहीं, आपका यहाँ पर अभी पुराना वाला डेटा जो है यहाँ पर नहीं है, वो जो है कलेक्ट करके उन्होंने अपने ऑफिस में शॉर्टलिस्ट के लिए ले लिया है। ठीक है, अंडर प्रोसेस है वो सब प्रोग्राम। अभी यहाँ पर आपको फ्रेश जो है रजिस्ट्रेशन करना है, फ्रेश रजिस्ट्रेशन यहाँ से करना है आपको, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए क्लिक कर दिया है, आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिख रहा है सेकंड नंबर पे, तो इस पर क्लिक करिए। ठीक है, इस पर क्लिक करने के बाद ये आपको सेकंड पेज पर लेके जाएगा रजिस्ट्रेशन करने के लिए। ठीक है, आप ये रजिस्ट्रेशन करने के बाद, क्योंकि रजिस्ट्रेशन तो आपको समझ ही आ गया होगा, क्योंकि काफ़ी आपने दो से तीन बार फॉर्म फिल किया है, तो मैं रजिस्ट्रेशन का आपको नहीं बताऊंगा। फिर भी अगर किसी का डाउट है रजिस्ट्रेशन के लिए तो ऊपर में आसाम सर्कल का जो है वो आपको आई बटन में दिख रहा होगा फॉर्म, तो उसमें मैंने रजिस्ट्रेशन का अच्छे से बताया, आप वो भी चेकआउट कर सकते हो, आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, ये रजिस्ट्रेशन का है, अब यहाँ से रजिस्ट्रेशन कर लेना। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको ये मिल जाएगा रजिस्ट्रेशन नंबर। रजिस्ट्रेशन नंबर से फिर आप जो है लॉग इन कर सकते हो। ठीक है, तो मैं फिर से बैक जाता हूँ। बैक जाने के बाद जो है आपको और एक बात बोलना चाह रहा हूँ यहाँ पर मैं, तो कुछ आ, कुछ यूट्यूबर्स है, उन्होंने उनके वीडियोस में ये कहा है कि ये जो पीपलाइन में जो सर्कल दिख रहे हैं यहाँ पर में, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और आसाम, उन्होंने ये कहा है कि इसका भी रिक्रूटमेंट जल्द से जल्द आने वाला है। तो ऐसा नहीं है, इनका जो पिपलाइन में चला गया ये अंडर प्रोसेस है, इनका रिक्रूटमेंट फॉर्म फिल हो चुका है और इनका अभी रिज़ल्ट का हम सब लोग वेट कर रहे हैं। इसका जो सारा कुछ नोटिफिकेशन का वीडियो, फॉर्म फिल कैसे करने का वीडियो, वो सारा कुछ मैंने पहले भी अपलोड कर रखा है। तो ये अभी रिक्रूटमेंट आने वाली नहीं है, इसका रिज़ल्ट के लिए हम लोग वेट कर रहे हैं। तो उन लोगों से समझो, उनको नहीं पता इस चीज़ के बारे में, क्योंकि वो नॉर्मल जॉब्स की वैकेंसीज बताते हैं, तो उनकी कोई गलती नहीं है इसमें। उनको ये भी फर्स्ट टाइम पता चला है कि स्पोर्ट्स में भी इस तरह से वैकेंसी आती है। तो ये वैकेंसी नई नहीं आने वाली है, इनका जो है रिज़ल्ट आने वाला है, ठीक है। तो ये आपका एक डाउट था, क्योंकि कुछ लोगों ने मुझे पूछा कि सर हमने किसी और का वीडियो देखा तो उसमें ये कह रहे हैं कि महाराष्ट्र का फिर से रिक्रूटमेंट आ रहा है और आंध्र प्रदेश का भी और आसाम का भी, तो ऐसा नहीं है। तो आप जो है ऑनलाइन पे क्लिक करना है आपको, ठीक है। रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर आपको पूछेगा, ऑनलाइन पे क्लिक करना है। ऑनलाइन पे क्लिक करने के बाद आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आपको यहाँ पर मैं टाइप करना है। एस क्यू एस पी से स्टार्ट होता है रजिस्ट्रेशन नंबर। तो मैंने ऑलरेडी एक फॉर्म फिल कर रखा है, उसका मैं पीडीएफ आपको बताता हूँ। तो देखिए, ये मैंने फॉर्म फिल किया है तो पूरा, तो उसका भी मैंने स्क्रीनशॉट लिया अच्छे से। तो इस तरह आपको मैसेज आता है, ठीक है। ये रजिस्ट्रेशन नंबर है, ये रजिस्ट्रेशन नंबर आपको लॉगिन करते समय यूज़ करना है, ठीक है। यहाँ पर मैं आप रजिस्ट्रेशन नंबर आपका टाइप करके डाल दीजिए, सबमिट कर दीजिए। सबमिट करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा आपको एक, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर मैं टाइप करना है, यहाँ पर मैं एंटर करना है, फिर नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट जैसे करोगे तो आपको पहला ही पेज जो रहेगा स्पोर्ट्स अचीवमेंट के लिए रहेगा। जो स्पोर्ट्स अचीवमेंट आपने अपलोड करनी है, मतलब स्पोर्ट्स अचीवमेंट जो ऐड करना है वही पेज आएगा आपको। देखो यहाँ पर मैं आपको ये पेज आ जाएगा। जैसा अब यहाँ पे मैंने रजिस्ट्रेशन में जो नाम दिया था मेरा वो नहीं नाम आ गया यहाँ पर मैं, और मैंने कास्ट कम्युनिटी एस टी इसलिए सेलेक्ट की है ताकि मुझे फ़ीस ना लगे, अगर क्योंकि ये डेमो फॉर्म है तो फ़ीस पे करके कोई फ़ायदा नहीं है। और ये रजिस्ट्रेशन नंबर है, डेट ऑफ बर्थ है, फिजिकल हैंडीकैप नो है, तो मैंने नो ही सेलेक्ट किया था। तो यहाँ पर आपका मेन डाउट यहाँ पर है। तो ये सेलेक्ट कंपटीशन पे आप क्लिक करोगे तो आपको काफ़ी वहाँ पे ऑप्शंस दिख जाएंगे। पहला इंटरनेशनल दिखेगा, उसके नीचे में आपको नेशनल सीनियर मेडलिस्ट दिखेगा, फिर नेशनल जूनियर मेडलिस्ट, इस तरह से आपको ऑप्शन आएंगे नीचे तक। लास्ट में आपको जो है पार्टिसिपेशन का दिखेगा। तो यहाँ पर याद रखिए, अगर आपने दस भी इंटरनेशनल खेले हैं या आपने सीनियर नेशनल भी खेला है, जूनियर भी खेला है, स्कूल गेम्स भी खेला है, यूनिवर्सिटी भी खेला है, तो अभी इसमें एक अपडेट क्या है, अगर आप यहाँ पर सेलेक्ट ऑप्शन सेलेक्ट कंपटीशन में अगर आप मान लो आपको पूरी डिटेल डालनी है, जैसा स्कूल गेम्स की भी डालनी है, इंटर यूनिवर्सिटी की भी डालनी है, तो यहाँ पर वैसा नहीं हो रहा है। यहाँ पर प्रॉब्लम क्या आ रही है आपको, सेलेक्ट सेलेक्ट कंपटीशन में आपने अगर इंटरनेशनल पहले सेलेक्ट कर दिया है तो फिर आपको नीचे के ऑप्शन नहीं मिलेंगे सीनियर जूनियर के लिए। तो आपका जो भी हाईएस्ट अचीवमेंट है आप वही पहले सेलेक्ट कर लो। जैसा आप मान लो अभी आपको पता है अगर आपने इंटरनेशनल खेला है, अब इस इंटरनेशनल मान लो आपने 2016 में खेला है, 2016 के बाद आपने कोई इंटरनेशनल नहीं खेला है, लास्ट जो भी आपकी अचीवमेंट है 2016 की, आप वो वाला सर्टिफिकेट यहाँ पे अपलोड कर दीजिए, मतलब उसकी डिटेल यहाँ डाल दीजिए, ठीक है। जैसा अभी ये उस पर क्लिक करने के बाद आपको इस तरह से ऑप्शन आ जाएंगे। पहले इंटरनेशनल रहेगा, फिर सीनियर मेडल, फिर जूनियर मेडल, फिर एंटर यूनिवर्सिटी मेडल, ठीक है, फिर ये स्कूल गेम्स का है, फिर ये अवार्ड का है, नेशनल अवार्ड्स का है, फिर ये नेशनल सीनियर पार्टिसिपेशन है, जूनियर पार्टिसिपेशन है, फिर यहाँ पर देखिए यूनिवर्सिटी पार्टिसिपेशन है, फिर ये स्कूल पार्टिसिपेशन है। तो इसमें से अगर आपने समझो पार्टिसिपेशन इन सीनियर सेलेक्ट कर लिया और वो वाले डिटेल करके ऐड कर दी, तो नेक्स्ट आपको ऑप्शन में यही मिलेगा, फिर सीनियर का ही पार्टिसिपेशन लिख करके आएगा, ये बाकी ऑप्शंस जो है ये सब हट जाएंगे वहाँ से। तो इसलिए जो है आपका हाईएस्ट अचीवमेंट रहेगा वही आप यहाँ पर अपलोड करना है। जैसा मैं इंटरनेशनल का ही अपलोड करूँगा तो इंटरनेशनल सेलेक्ट कर दीजिए। वो सेलेक्ट करने के बाद फिर आप यहाँ पे इंटरनेशनल का डिटेल यहाँ पर मैं डाल दीजिए। जैसे इंटरनेशनल यहाँ पे सेलेक्ट किया, गेम सेलेक्ट किया, यहाँ पे सारे गेम्स आते हैं, फुटबॉल, फिर आपके इवेंट का नाम लिखिए, साउथ एशियन गेम्स है, कॉमन गेम्स है, या नेशनल गेम्स है, या वर्ल्ड स्कूल गेम्स है, या वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स है, ठीक है। फिर यहाँ पे ईयर लिखिए, किस ईयर में वो टूर्नामेंट हुआ था। फिर फॉर्म नंबर वन पे आपने किस डेट में साइन ली थी। अब यहाँ पर आपको दो हज़ार बाईस तक के ऑप्शन मिलेंगे इसमें, और स्पोर्ट्स इवेंट्स के इसमें आपको 2021 तक मिलेगा, क्योंकि ये 2021 का रिक्रूटमेंट है इसलिए वो 2022 का नहीं लेना चाहते, तो यहाँ पर आपको 2022 के अचीवमेंट यहाँ पे एक्सेप्ट नहीं होंगी। फिर यहाँ पे आपको पोजीशन पूछेगा, आपका फर्स्ट सेकंड थर्ड है, ज़ीरो यानी पार्टिसिपेशन होता है, फर्स्ट यानी गोल्ड, सिल्वर, ब्राउन्स, ठीक है। अब ये हो गया। अब मुझे जैसा मुझे ऐड करना है तो यहाँ पर ऐड ऑप्शन रहेगा, उसके ऊपर ऐड कर दूंगा मैं। ऐड करने के बाद फिर मुझे इस तरह से सेलेक्ट कंपटीशन का ऑप्शन आएगा। अब मैं इस सेलेक्ट कंपटीशन पे ऑप्शन पे क्लिक करूँगा तो मुझे इंटरनेशनली दिखेगा, क्योंकि मैंने पहले इंटरनेशनल सेलेक्ट किया तो मुझे इंटरनेशनल का ही ऑप्शन आएगा। सीनियर जूनियर नेशनल का डालने का यहाँ पर मैं मौका नहीं मिलेगा, क्योंकि पिछले रिक्रूटमेंट्स में क्या हुआ है, काफ़ी रिक्रूटमेंट्स में ये लंबी लिस्ट बन जाती है। तो क्योंकि एक ही काउंट करना है, इंटरनेशनल खेलोगे, दस इंटरनेशनल खेलोगे तो एक ही बार काउंट करने वाले हैं, या दस पार्टिसिपेशन लगाओगे तो एक ही पार्टिसिपेशन काउंट होगा। इसलिए उन्होंने जो भी आपका हाईएस्ट अचीवमेंट है आप वो सेलेक्ट करिए और उसकी डिटेल मैंने जैसे फिल किए उस तरह से आपका कंपटीशन का नेम, आ, किस ईयर में खेला है, और यहाँ पर फॉर्म इशू डेट जो फॉर्म पे होती है वो, यहाँ पर पोजीशन, ठीक है। अगर आपने दस इंटरनेशनल खेले तो यहाँ पर दस ऐड हो सकते हैं, पर इंटरनेशनल के बाद आप बोलोगे कि मुझे सीनियर नेशनल का ऐड करना है तो वो नहीं आएगा। और आपने अगर यहाँ पर फर्स्ट में सीनियर नेशनल का डिटेल ऐड, ऐड कर दिया तो वो वो ऐड करने के बाद आप बोलोगे इंटरनेशनल का ऐड करना है तो वो नहीं होगा, आपको सीनियर का ही आएगा। तो इसलिए आप जो है अगर आपसे कुछ यहाँ पर में मिसिंग हो रहा है तो इस पर डिलीट करके आप ये पूरी ये जो ऐड किया है आपने डिटेल वो डिलीट हो जाएगा। तो आपका जो हाईएस्ट अचीवमेंट है आप वो यहाँ पर मैं अपलोड करो। मेरा कहना है अगर इंटरनेशनल है तो इंटरनेशनल लगाओ, सीनियर मेडल खेला है लास्ट अचीवमेंट सीनियर मेडल पे है तो सीनियर मेडल लगाओ, या आपके पास पार्टिसिपेशन है तो सिर्फ पार्टिसिपेशन लगाओ, ठीक है। ये हो गया आपके यहाँ पे डाउट। तो यहाँ पर मैं आपको प्रेफरेंस भी दिखाया उन्होंने सीधा सीधा, इंटरनेशनल पहला देंगे, फिर सेकंड जो है senior national junior national medalist को देंगे, फिर उसके बाद जो है third preference all India inter university में जो मेडलिस्ट रहेगा उसको देंगे, और फोर्थ प्रेफरेंस यहाँ पर जो है स्कूल गेम्स वालों को देंगे, ठीक है। All in all India school games में एस जी एफ आई में जो एटलीस्ट थर्ड पोजीशन होगा, और फोर्थ फिफ्थ प्रेफरेंस जो है अवॉर्डेड पर्सन है, और सिक्स प्रेफरेंस में देखिए जो ऊपर में यहाँ से तो इतने जो पार्टिसिपेशन के प्लेयर है, ठीक है, यहाँ से यहाँ से इतने जो पार्टिसिपेशन के प्लेयर है उनको सिक्स प्रेफरेंस मिलेगा, ठीक। अब ये इसमें ये ऐड करने के बाद आप प्रीव्यू करना है। जैसे आप प्रीव्यू पे क्लिक करोगे तो आपके सामने एक बॉक्स आएगा और वो बॉक्स में लिखा रहेगा कि आपको form नंबर वन अपलोड करना है। अब देखो जैसे मैंने यहाँ पर मैं इंटरनेशनल के लिए सेलेक्ट किया तो form नंबर वन बोलेगा। अगर आपके पास form नंबर वन नहीं है, ने अभी तक साइन नहीं ली है, तो ये कैंसिल पे क्लिक करो और यहीं पे इसको फॉर्म को छोड़ दो और लॉग आउट करके आप जो है form नंबर वन पे साइन लेकर के आओ। 2022 का भी form नंबर वन सिग्नेचर हुए वाला हंड्रेड परसेंट एक्सेप्ट होगा। सिर्फ फॉर्म जो है आपकी अचीवमेंट्स जो है वो 2021 के बाद के एक्सेप्ट होंगी, बीस बाईस की नहीं होगी। पर form number one two three four five ये 2022 का भी एक्सेप्ट होगा, मतलब स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट 2021 के पहले का, और form नंबर जो है आपका अगर नहीं लिया है तो वो अभी तक तो मुझे पता है कि अपने ग्रुप्स में जितने भी जितने भी स्पोर्ट्स पर्सन हैं उनके पास सबके पास form नंबर वन पे साइन है, सब कुछ है, स्टैम्प सील है और उन्होंने साइन भी ले रखी है। अगर कोई गलती से कोई एक आधा व्यूअर्स ऐसा आ जाता है जिसका डाउट होता है तो आप 2022 का भी form नंबर वन लगा सकते हो, ठीक है, वन टू थ्री फोर, ठीक। यहाँ पर आपको डेट में ऑप्शन भी मिल जाएगा, ठीक। इसको ओके कर देना। अगर आपके पास सब डॉक्यूमेंट है तो यहाँ पर इसको पढ़ लेना, आपको खुद समझ में आ जाएगा कि ये बोलेगा कि form नंबर वन जो है आपको अपलोड करना है, नहीं करोगे तो कंसिडर नहीं होगा रिक्रूटमेंट में, ठीक। ये इसको ओके करने के बाद आपने प्रीव्यू करना है। प्रीव्यू करने के बाद आपको सामने इसी तरह वो बॉक्स आएगा, उसको ओके कर देना है। ओके करने के बाद फिर ये इस तरह से पूरा डिटेल जो है सबमिट हो जाता है। यहाँ पर आपको ऐड का ऑप्शन नहीं दिखेगा। फिर आपको डिस्क्लेरेशन पे क्लिक करना है, ये डिस्क्लेरेशन रहेगा। ये डिस्क्लेरेशन पे क्लिक करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू करना है। तो ये सेव एंड कंटिन्यू एक बार अच्छे से चेक करके आप सेव एंड कंटिन्यू करना। अगर आपने सेव एंड कंटिन्यू कर दिया तो फिर ये जो ऊपर में डिटेल दी है वो सेव हो जाएंगी। उसके बाद आपको कोई एडिट का फॉर्म एडिट करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा कि मैंने डेट गलत डाल दी या मैंने अचीवमेंट्स के बारे में गलत डाला, मैंने सीनियर नेशनल लगा दिया, मेरे पास इंटरनेशनल भी था, और फिर बाद में बोलोगे कि नहीं मेरे पास पार्टिसिपेशन मैंने वहाँ पे डिटेल डाली और मेरे पास इंटरनेशनल मेडल भी था, तो वो बाद में एक्सेस नहीं होने वाली यहाँ पर मैं। इसलिए ये सेव और कंटिन्यू के पहले आप ऊपर में जा कर के एक बार चेक करो इसको। अगर आपके पास कोई डिटेल नहीं है, डिटेल अगर अभी भी नहीं है, अगर आपको लगता है कि ये डिटेल गलत है तो यहाँ पर मैं डिलीट करके फिर से आप करेक्शन करके अच्छे से ये डिटेल फिल कर सकते हो, ठीक है। अब मैं इसको सेव एंड कंटिन्यू करता हूँ। सेव एंड कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पर मैं मुझे एक ऑप्शन मिलेगा कि आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो, ठीक, वो वाला यहाँ पर मैं आ जाएगा। देखो अब ये सेव एंड कंटिन्यू के बाद यहाँ पर मैं आपका स्टेज थ्री जो है कंप्लीट हो जाएगा। You have to be submit, जो फॉर्मेट फॉर्म्स जो इसमें ऊपर में दिए गए थे वो आपको यहाँ पर मैं अपलोड करने हैं। अगर आप अपलोड नहीं करोगे तो वो मेरिट में जो है काउंट नहीं होगा, कंसीडर्ड नहीं होगा, ये लिख करके आएगा। इस पर ओके कर दीजिए अगर आपके पास सब है तो, क्योंकि वो तो हो गया है। तो ओके करने के बाद आपके सामने फिर ये नया एक बॉक्स ओपन होगा, ठीक है, जिसमें आपको डॉक्यूमेंट अपलोड का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक। यहाँ पर मैं डॉक्यूमेंट अपलोड का ऑप्शन आ जाएगा। फिर डॉक्यूमेंट अपलोड में देखिए आप आपकी फ़ोटो यहाँ अपलोड करनी है। आपकी फ़ोटो में याद रखिए आपके दोनों कान दिखने चाहिए, स्पेक्स नहीं हो, आंखों पे लगा हुआ कोई चश्मा, गॉगल, सर पे कैप नहीं होनी चाहिए, आपके दोनों कान नहीं दिख, दोनों कान दिखने चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे सिग्नेचर अपलोड कर लीजिए, बीस के बी से कम चाहिए ये सिग्नेचर, बीस के बी से ज़्यादा नहीं चलती। और ये ब्लैंक पेपर मैंने इसलिए ऐड किया यहाँ पर मैं क्योंकि मेरा डेमो फॉर्म है, ठीक है। ये टेंथ का मार्कशीट है, ये टेंथ का मार्कशीट है, यहाँ पे टेंथ का मार्कशीट लगाइए, दो सौ एम बी से दो सौ के बी से ज़्यादा ना हो, ठीक है, एम बी से नहीं, दो सौ के बी से। उसके बाद आपको ट्वेल्थ का मार्कशीट यहाँ अपलोड करना है। और उसके नीचे में यहाँ पर देखिए आपको कम्युनिटी सर्टिफिकेट यानी कि आपका कास्ट सर्टिफिकेट। अब जैसा मैंने एस टी ऊपर में डिटेल में दिख करके आ रहा है मेरा, तो यहाँ पर मैं एस टी का सर्टिफिकेट लगाऊँ, कास्ट सर्टिफिकेट। अगर ओ बी सी है तो ओ बी सी लगाओ, अगर आप एस सी से आते हो एस सी से लगाओ, या ई डब्ल्यू एस से तो ई डब्ल्यू एस लगाओ। अगर आप यू आर से हो तो आपको ये ऑप्शन देखने नहीं मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पर मैं अब दो ऑप्शन आए, देखो मेरे डिटेल में ना ऊपर में दो अचीवमेंट्स मैंने ऐड किए, तो इसलिए मुझे यहाँ पर मैं दो बॉक्स आए अपलोड करने के लिए यहाँ पर मैं, ठीक है। अगर मैं ऊपर में एक ही नेशनल लगा था तो मुझे ये एक ही एक ही वाला कॉलम मिलता, ठीक है। अब मैंने ऊपर में दो अचीवमेंट्स लगाए, देखो यहाँ पर हमें दिखता है, देखिए यहाँ पर मैं दो अचीवमेंट्स लगाए, एक इंटरनेशनल ये 2007 का है, फिर दूसरा इंटरनेशनल 2008 का है, ठीक है। ये फेक अचीवमेंट्स है, मतलब ये ऐसा कुछ टूर्नामेंट्स नहीं होता है, ये मैंने सिर्फ आपको डिटेल समझने के लिए डाली है। पूरा फॉर्म जो है पूरा एक तरह से डेमो है, इसमें कोई डिटेल जो मैंने डाली वो कोई करेक्ट नहीं है, आपको समझने के लिए मैंने ये डेमो फॉर्म फिल किया, ठीक है। तो यहाँ पर आपको स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट, यहाँ आपको स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट अपलोड नहीं करना है, यहाँ पे आपको फॉर्म नंबर वन लगाने हैं दोनों के भी, ठीक है। ये दोनों भी जैसा है South Asian South Asian football championship 2007 का यहाँ पे फॉर्म नंबर वन लगाइए, फिर यहाँ पर मैं साउथ एशियन 2008 का यहाँ पर मैं आपका फॉर्म नंबर वन लगाइए, ठीक है, दोनों में भी, क्योंकि आपने स्पोर्ट्स पे जो डिटेल होती है ऊपर में ही लिख के दे दी कि ये टूर्नामेंट था, यहाँ यहाँ से था, ठीक है। स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट पे वही डिटेल होती है, उसमें कुछ मेंशन नहीं किया होता है कि सिर्फ कहाँ खेला है उतना मेंशन होता है, और बाकी अपने तो सारी डिटेल्स तो लिख कर दे दी है ऊपर में। और फॉर्म नंबर वन क्या होता है कि आपके एसोसिएशन में जाता है, फेडरेशन में जा कर के वो वेरिफिकेशन होकर के आता है। अगर आपको आप डाउटफुल हो, यानी आपको ऐसा लगता है कि यार सिकंदर भाई कुछ गलत बता रहे होंगे, तो आप यहाँ पर एक काम कर सकते हो, दो ऑप्शन है, तो यहाँ पे आपका स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट लगाइए, ठीक है, यहाँ पर स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट अपलोड करिए। यानी जिनको ऐसा लगता है कि यार ये गलत बता रहे हैं, तो आप यहाँ पर स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट लगाइए, नीचे में फॉर्म नंबर वन डालिए, ठीक है। अब जिन लोगों को एक ही ऑप्शन मिला है, तो भाई मेरे पे अगर आपको भरोसा है तो यहाँ पर मैं फॉर्म नंबर वन आप अपलोड कर सकते हो, अगर नहीं है तो आप आपके हिसाब से आपको जो सही लगता है आप वहाँ पर मैं अपलोड कर सकते हो। पर मेरा एक एक्सपीरियंस है अपने ग्रुप से जो तेलंगाना पोस्टल सर्कल में सेलेक्ट हो गए, मैंने उनके फॉर्म अच्छे से चेक किए, डॉक्यूमेंट्स भी देखे, फॉर्म प्रिंट आउट करके देखा है, तो उन्होंने जितने भी जगह यहाँ पर उनको मिली है फॉर्म अपलोड करने की, वहाँ पर मैं उन्होंने फॉर्म नंबर वन लगाया है, फॉर्म नंबर टू लगाया, फॉर्म नंबर थ्री लगाया, और वो सेलेक्ट भी हो गए और उनकी नौकरी स्टार्ट भी हो गई है, ठीक है। अगर आप, आप आपकी मर्जी है, अगर आपको स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट लगाना है तो लगा सकते हो। जो ट्रस्ट कर रहे हैं मुझ पे, यहाँ पर मैं आपका फॉर्म नंबर वन अपलोड करना है, फॉर्म नंबर टू जो भी आपने अचीवमेंट दिए, जैसा ये नेशनल इंटरनेशनल का है तो फॉर्म नंबर वन आएगा, यहाँ पे सीनियर नेशनल का है तो फॉर्म नंबर टू आएगा, ठीक है। ये अपलोड करने के बाद आपको डिस्क्लेरेशन दिखेगा नीचे में, ठीक है। आप डॉक्यूमेंट्स एक बार चेक कर लेना, नहीं तो क्या होता है टेंथ की जगह पे ट्वेल्थ का मार्कशीट अपलोड हो रहा है, ट्वेल्थ की जगह टेंथ का, ये सारा कुछ जो है आप अच्छे से एक बार चेक कर लीजिए। फिर उसके नीचे डिस्क्लेरेशन आएगा आपको, ठीक है। डिस्क्लेरेशन इस तरह से रहेगा। फिर ये डिस्क्लेरेशन पे आपने टिक करना है पूरा, ये टिक करके सबमिट कर दीजिए। अब ये सबमिट करने के बाद आप कोई चेंजेस नहीं करते, पहले तो चेंजेस नहीं कर सकते, अब यहाँ पे डॉक्यूमेंट में चेंजेस नहीं होगा अपलोड होने के बाद, सबमिट होने के बाद जो डॉक्यूमेंट अपलोड हो गए वो चेंज नहीं होता है। तो इसलिए आप डॉक्यूमेंट एक बार चेक कर लीजिए कि सही है क्या नहीं है, तभी तो आप ये सबमिट बटन पे दबाइए, ठीक। ये होने के बाद देखिए सबमिट जैसा करोगे फिर आपको सर्कल सेलेक्ट करने बोलेगा कि आप किस सर्कल में अप्लाई कर रहे हो। तो यहाँ पर आपको Gujarat Circle ही मिलेगा। अभी लाइव जो है Gujarat Circle ही चल रहा है। और जो अदर स्टेट के प्लेयर है, मैं पहले ही बता दे रहा हूँ, मतलब आपका समय जो है बच जाएगा यहाँ पर। मैं अदर स्टेट के जो है postal assistant, postal assistant, postal assistant, sorting assistant, ठीक है, इन चारों पे ही जो है आपने टिक करना है। अगर आप Postman, Mail Guard, MTS पे भी टिक कर दोगे तो फिर आपको जो है गुजराती लैंग्वेज पूछेगा। फिर देखो इस तरह, ठीक है, देखो मैंने यहाँ पे चारों पे टिक किया है तो कुछ नहीं आया यहाँ पर मैं, ठीक है, एक दो तीन चारों पे टिक किया तो कुछ नहीं आया। Postman, mail guard, MTS मैंने छोड़ दिया था। तो यहाँ पर मैं देखिए चारों को सेलेक्ट कर दिया है, सभी को सेलेक्ट कर दिया, तो ऑप्शन में यहाँ आ जाएगा have you studied one of the following language by tenth और ट्वेल्थ, ठीक है, यानी गुजराती। फिर गुजरात अगर आपने किया है तो फिर इसको यस करिए, यानी लोकल के जो गुजरात सर गुजरात में जो रहते हैं वो तो सभी पे टिक करेंगे, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो अदर स्टेट से है वो सिर्फ ऊपर के चार जो दिए हैं इस पर ही आपने तो टिक करना है और ये तीनों को छोड़ देना है। नहीं तो फिर ये अगर आपने गुजराती सब्जेक्ट से पढ़ाई की है, टेंथ या ट्वेल्थ में सब्जेक्ट है आपका, तो उसको यस करिए, ठीक है, नहीं है तो उसको नो कर दीजिए, यानी इसको टिक मत करिए। अगर आप समझो गुजरात से हो तो आप उसको टिक कर सकते हो गुजराती, फिर इसको सबमिट कर दीजिए। ये फिर फॉर्म जो है आपका पूरी तरह से सबमिट हो जाएगा। सबमिट होने के बाद आपको एक ऐसा मैसेज आएगा सामने कि आपको अदर सर्कल में अप्लाई करना है क्या। तो अदर सर्कल का तो अभी कोई फॉर्म चालू ही नहीं है, फॉर्म तो सबमिट हो गया। फिर इसको आप एप्लीकेशन प्रिंट आउट कर दीजिए, ठीक है। एप्लीकेशन प्रिंट आउट होने के बाद देखो इस तरह से आपका एप्लीकेशन आ जाएगा बाहर। ये मैंने प्रिंट आउट भी कर दिया एक फॉर्म, ठीक है, ये डेमो फॉर्म है। इस तरह से आपका प्रिंट आउट हो जाएगा और यहाँ पर मैं आपको डॉक्यूमेंट्स दिखेंगे आपको, ठीक है, टेंथ का मार्कशीट, प्लस टू, फिर कास्ट सर्टिफिकेट, फिर ये form number one, form number, और यहाँ पे अचीवमेंट भी लिखी रहेंगी आपकी, ठीक है। फिर इसमें नीचे में आपका सिग्नेचर रहेगा। देखो यहाँ पर किसमें अप्लाई किया है वो डिटेल भी लिखी रहती है, यहाँ Gujarat Circle और क्या डेट में अप्लाई किया है आपने वो लिख के रहता है, और नीचे में आपकी सिग्नेचर रहती है, ठीक है। तो ये आपका डाउट जो था form नंबर वन को लेकर के, तो वो जहाँ पे मैंने बताया आपको स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट जगह के, देखो यहाँ पर मैं ये नीचे में आ गया वापस से बैक, देखिए यहाँ पर मैं यहाँ पर मैं मैंने दो अचीवमेंट लगाई ऊपर में, दो अचीवमेंट की डिटेल डाली है, तो यहाँ पर मैं दो जो दो ऑप्शन मिले हैं। तो आप यहाँ पर form number one two three upload करिए, आप निश्चिंत रह करके बिल्कुल अपलोड करिए। जिन लोगों को भरोसा नहीं है वो आपका स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट भी अपलोड कर सकते हैं और उसकी जिम्मेदारी हमारी नहीं रहेंगी अगर आपका फॉर्म रिजेक्ट हुआ तो। पर यहाँ पर मैं form number one, form number two, form number three, four, five ये अपलोड करना है आपको, ठीक है।
अगर आपका कुछ भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। और जो व्यूवर्स हमारे चैनल पे पहली बार है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लग गई है इस वीडियो को। और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। और आर्मी पोस्टल सर्कल का जो आर्मी ऑर्डिनेंस क्रॉप्स का जो वैकेंसी आ रखा है उसमें भी आप अप्लाई कर सकते हो, ऑनलाइन है, वो भी आप वीडियो देख सकते हो, आपके सामने दिख रहा है। ठीक है, thank you for watching my video. मिलूंगा मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।